अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों जरा, trace the path after entering through the prism, यानी ये हमें एक प्रॉब्लम दे रखी है, इसमें हमें तीन रे दे रखी है और तीन रे नॉर्मली इस फर्स्ट prism के फर्स्ट फेस पे एंटर कर रही है, ठीक है। हमें बताना है कि prism के अंदर जाने के बाद रेस का पाथ क्या होगा। हमें इन तीनों रेस का पाथ हमें शो करना है और ये राइट एंगल isosceles prism है, यहाँ पे ये म्यू क्या है, refractive index गिवन है, ठीक है ना। तो यानी कि हमें इस, इस तीनों रे का क्या करना है, पाथ ट्रेस करना है, तो इसका पाथ क्या होगा। तो बहुत तरी-, अच्छा नु-, आ, सिंपल न्यूमेरिकल है। तो पहले हम देखते हैं कि जो तीनों रेज हैं पहले वाले केस में, यानी कि ये तीनों रेज नॉर्मली एंटर कर रही है, तो बिल्कुल ऐसे ही स्ट्रेट ये बाहर इस तरीके से दूसरे फेस पे prism के अंदर जाके एंटर करेगी, है ना। यानी अगर रेज नॉर्मली एंटर करती है तो बेटा नॉर्मली निकल जाती है। तो यानी पहले वाले केस में जो, जो फर्स्ट अगर हम देखें तो रेज है ऐसी नॉर्मली इधर चली जाएगी। अब हमें देखना है कि बच्चे ये तीन पॉइंट यहाँ पे देख रहे हैं जहाँ पे रेज आके इंसिडेंट कर रही है दूसरे वाले फेस पे, ठीक है। तो यहाँ पे टीआईआर होगा, रिफ्रैक्शन होगा, या फिर, या फिर लाइट ग्रेज कर जाएगी, यह हमें देखना पड़ेगा। तो बच्चों टीआईआर की कंडीशन यह है कि angle of incidence greater than angle और क्रिटिकल एंगल होना चाहिए, ठीक है। और हमें पता है कि अगर हम यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करें इस तरीके से, ये भी नॉर्मल, ये भी नॉर्मल, तो यहाँ पे मैंने तीन नॉर्मल ड्रॉ कर दिया बेटा। ये नॉर्मल ड्रॉ करोगे तो ये वाला एंगल कितने का आ जाएगा, 45 का आ जाएगा। ये वाला भी एंगल कितना हो जाएगा, 45 का, और ये वाला एंगल भी कितने का हो जाएगा, 45 का हो जाएगा। यानी इन तीनों केस में, इन ऑल थ्री केसेस जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो कितने डिग्री का है बेटा, 45 डिग्री का है। अब हमें देखना है क्रिटिकल एंगल कि क्रिटिकल एंगल इससे बड़ा है या इससे छोटा है। अगर छोटा हुआ तो टीआईआर, बड़ा हुआ तो refraction. Okay, now see what, और बराबर हो तो ग्रेजिंग हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे बेटा, साइन आई निकालेंगे, यानी साइन 45, ठीक है। साइन 45 कितना होता है, वन बाई रूट टू, यानी बेटा यहां से साइन आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, 1.41 आ जाएगी। ओके, अब now four ray one, four ray one, हमें पता है क्रिटिकल एंगल का जो फॉर्मूला होता है वन अपॉन म्यू होता है बेटा। तो फोर रे वन साइन आई सी क्या हो जाएगा, वन अपॉन म्यू, और म्यू कितना है इसमें, यानी 1.39। अब 1.39 क्या है, इससे बड़ा है भाई, रेसिप्रोकल में जो नंबर छोटा होता है वो बड़ा माना जाता है। So this is more than one by one point four one, this imply बेटा I C is greater than I होगा, ठीक है। ये क्या बता रहा है, I C is greater than I होगा। तो भाई यहां पे लाइट क्या हो जाएगी, रिफ्रैक्ट हो जाएगी, लाइट ऐसे बाहर निकल जाएगी यहाँ पे, ठीक है। तो इस वाले केस में रिफ्रैक्शन होगा बेटा पहले वाले केस में। ओके, दूसरा वाला केस देखो, फोर रे टू, रे टू के लिए हमें पता है साइन आई सी क्या हो जाएगा, वन अपॉन में इसका refractive index 1.47 है और 1.47 बच्चों इससे कम है, देखा इससे ज्यादा है, तो रेसिप्रोकल में जो वैल्यू बड़ी होती है वो छोटी होती है, तो इसका मतलब ये जो वैल्यू है one by one point four one से छोटी हो जाएगी। तो इस केस में बेटा साइन जो आई सी है वो लेस देन क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। तो यहाँ पे तो बेटा टी आई आर होगा, यानी जो लाइट की रे है वो यहाँ से 90 45 डिग्री के एंगल पे रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इस पॉइंट पे सेकंड वाले रे के लिए बेटा टी आई आर हो जाएगा और लाइट ऐसे बाहर आ जाएगी। अब तीसरा वाला केस देखते हैं, फोर रे थ्री, रे थ्री के लिए हमें दिख रहा है जो साइन आई सी है, ठीक है, that is one by refractive index 1.52 है और वन बाई 1.52 इससे क्या है, छोटा है, ये भी लेस देन क्या हो जाएगा, one by one four, one point four one हो जाएगा। तो इसमें it means that I is more than I C हो जाएगा। तो बेटा इस वाले केस में भी क्या होगा, टी आई आर हो जाएगा, यानी ये भी लाइट क्या हो जाएगी बेटा, ऐसे ही रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ऐसे बाहर आ जाएगी, ठीक है। तो भाई दो केस में तो टी आई आर है और एक केस में क्या है, ठीक है, that is refraction हो रहा है। पहले वाली रे रिफ्लेक्ट हो जाएगी, बाकी दोनों रे क्या हो जाएगी, टी आई आर, यानी टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से इस ब्यूटीफुल क्वेश्चन का पाथ हम ट्रेस कर सकते हैं और ये सारा इसका पैटर्न है, तरीका है सॉल्व करने का। I hope आपको ये न्यूमेरिकल समझ आया होगा, ठीक है, पसंद भी आया होगा।